प्रॉफिट कहाँ से आता है? प्रोडक्ट्स बेचने से आता है। और प्रोडक्ट्स कैसे बिकते हैं? जितने ज़्यादा प्रोडक्ट्स होंगे उतने ज़्यादा प्रोडक्ट्स बिकेंगे। और ज़्यादा प्रोडक्ट्स बनते कैसे हैं फाइनेंस की दुनिया में? हेलो नमस्ते पेचेक प्रोज, मैं हूं manish ahuuja और यह है Paycheck To Profit इंडिया का पहला यूट्यूब चैनल जो आपके साथ बात करता है आपके ही financial freedom के बारे में महीने में तीन बार, फोर्थ, फोर्टीन और ट्वेंटी फोर्थ तारीख को। आज के video में मैं आपके साथ बात करूंगा एक ऐसे सवाल के बारे में जो आपको पता नहीं कितने हफ्तों, महीनों, सालों से परेशान किए जा रहा है। ये सवाल आपके मन में इतनी बार आया है लेकिन आपको पता ही नहीं आपको इस सवाल किससे पूछना है, और पूछने का फ़ायदा भी होता नहीं क्योंकि आपको इसका सही जवाब तो कोई देने वाला था नहीं। तो अगर आपको ये समझना है कि ये सारी बैंक्स, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, ब्रोकर्स या जो भी कोई ऐसा इंस्टीट्यूशन जो आपके साथ फाइनेंशियल ट्रेडिंग करता है या फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स के बारे में बात करता है, वो हमेशा इतने confusing और complicated प्रोडक्ट्स आखिर बनाता क्यों है? मैं प्रॉमिस करता हूं आपको इस सवाल का जवाब आज तक कहीं पे भी इतना सरल और इतना कैंडिड तरीके से नहीं मिला होगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ ये सारे प्रोडक्ट्स इतने complicated होते क्यों हैं। Banks, financial institutions, broking houses, mutual fund houses, ये फाइनली सारी की सारी कंपनियां हैं। इनमें से काफ़ी कंपनियां पब्लिक लिस्टेड हैं। ये सारी कंपनियों का सबसे बड़ा और सबसे मेन कारण एग्जिस्टेंस का एक ही है और वो है प्रॉफिट। प्रॉफिट कहाँ से आता है? प्रोडक्ट्स बेचने से आता है। और प्रोडक्ट्स कैसे बिकते हैं? जितने ज़्यादा प्रोडक्ट्स होंगे उतने ज़्यादा प्रोडक्ट्स बिकेंगे। और ज़्यादा प्रोडक्ट्स बनते कैसे हैं फाइनेंस की दुनिया में? complicated प्रोडक्ट्स बना के। देखिए एकदम सिंपल हिसाब है। अगर मेरी कंपनी है और अगर मैं complicated प्रोडक्ट्स बनाऊंगा तो मैं उसे कैसे बनाऊंगा? मैं एक सिंपल प्रोडक्ट लूंगा, उसमें बहुत सारा कॉम्प्लिकेशन ऐड करूंगा और मैंने जितना भी कॉम्प्लिकेशन ऐड किया है वो नीचे जो टर्म्स एंड कंडीशंस जो छोटी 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 तरह से लिखी हुई सारी स्टेटमेंट्स होती है ना, उसमें डाल दूंगा। आप सबसे पहले बात तो वो पढ़ेंगे नहीं, अगर आप पढ़ने की कोशिश करेंगे भी तो वो जितनी भी फाइन प्रिंट जिसे कहते हैं, टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं, वो इतनी complicated भाषा में लिखी हुई होती है कि अगर आप पढ़ने की कोशिश करोगे तो भी आप एक या दो लाइन से ज़्यादा पढ़ नहीं पाओगे। इसे complicated भाषा में लिखते क्यों हैं? सबसे पहली बात, ये complicated भाषा नहीं होती है, ये फाइनेंस के लोगों के लिए सिंपल भाषा होती है, लेकिन जो भी इंसान फाइनेंस की दुनिया से नहीं आता है उसके लिए ये समझना बहुत डिफिकल्ट होता है। इसका एक सिंपल एग्जाम्पल ले लो, आप कोई भी मेडिकल रिपोर्ट पढ़ो और उसको समझने की कोशिश करो, आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। बात यह है कि फाइनेंशियल वर्ल्ड में ये जितनी भी चीज़ें लिखी हुई होती है उनको ये सारी चीज़ें समझ में आती हैं। एक और बहुत बड़ा कारण है कि complicated प्रोडक्ट्स बनाती हैं ये सारी कंपनियां, वो ये है कि अगर एक complicated प्रोडक्ट बनेगा तो वो एक एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट बनेगा। वो उस कंपनी के लिए एक ऐसा प्रोडक्ट बनता है जिसके लिए वो बहुत ज़्यादा मार्केटिंग कर सकते हैं, और वो मार्केटिंग करेंगे टेलीविजन्स पे, होर्डिंग्स पे, बैनर्स पे, ट्रेनों के ऊपर, गाड़ियों के ऊपर, न्यूज़पेपर में, मैगजीन्स में। और ये सारा पैसा कहाँ से आएगा? कस्टमर से आएगा। कस्टमर कौन है? आप और मैं कस्टमर्स हैं। ये सारा पैसा वो लोग जब हमसे ही कमाते हैं तो उनको कॉम्प्लिकेटेड प्रोडक्ट बनाना लॉजिकल लगता है। एक और बहुत बड़ी साइकोलॉजिकल चीज़ है जो आपको समझना ज़रूरी है, एज अ कंज्यूमर आपको एक कॉम्प्लिकेटेड प्रोडक्ट खरीदने में एक सेंस ऑफ कंफर्ट मिलता है। आपको लगता है कि अगर ये कॉम्प्लिकेटेड प्रोडक्ट है तो ये मैं तो हैंडल कर नहीं पाऊंगा, तो ये मेरे लिए बैंकर हैंडल करेगा, ये मेरे लिए मेरा वेल्थ मैनेजर हैंडल करेगा, ये मेरे लिए एक फंड मैन, फंड हाउस का मैनेजर मैनेज करेगा। इसके लिए आप इन सारे कॉम्प्लिकेटेड प्रोडक्ट्स के लिए एक प्रीमियम, एक एक्स्ट्रा फी, एक एक्स्ट्रा टैक्स या एक एक्स्ट्रा पर्टिकुलर चार्जेस देने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो ये सारे चीज़ों को अगर आप समझने की कोशिश करें तो आपको समझ में आएगा कि कॉम्प्लिकेटेड प्रोडक्ट से ही financial services as an industry आगे बढ़ रही है। मैं आशा करता हूँ आपको आज का ये video पसंद आया होगा और आपको समझ में आया होगा कि ये सारे कॉम्प्लिकेटेड प्रोडक्ट्स बनते क्यों हैं। अगर आपको ये कॉम्प्लिकेटेड प्रोडक्ट से दूर भागना है और अगर आपको उसके बारे में कुछ करना है तो एक चीज़ आप ये कर सकते हो कि आप जैसे आपने ये पूरा video अभी तक देखा है, ऐसे इस चैनल के सारे पुराने वीडियोस देख लो, सब्सक्राइब करो इस चैनल को और इस चैनल के सारे वीडियोस जो आपको लगते हैं कि आपके फ्रेंड्स को, फैमिलीज़ को या और किसी को भी हेल्प आ सकते हैं, उसे ज़रूर शेयर कीजिए। इस video को अपने सारे सोशल मीडिया चैनल्स पे शेयर कीजिए, अपने सारे व्हाट्सएप ग्रुप्स पे शेयर कीजिए, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हम व्हाट्सएप पे कोरोना के साथ कनेक्टेड स्टेटिस्टिक्स या न्यूज़ कम शेयर करें और कोरोना के बाद के लाइफ के बारे में कैसे आगे बढ़ना है उसके बारे में ये video शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी आने वाले अगले video में। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिए, अपने चाहने वालों का ध्यान दीजिए और खुश रहिए। कचिंग।